नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। आज का क्वेश्चन है Great Indian Bustard. इस पे क्वेश्चन है, हम इसको करेंगे। Birds are important for ecosystem by keeping in mind bring out the problems and solution in conservation of Great Indian Bustard. तो Great Indian Bustard के बारे में हम बात करेंगे। Great Indian Bustard जो है वो हैवीएस्ट बर्ड है ऑन द प्लेनेट, वेर ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड स्पीशीज़ है। क्रिटिकली इंडेंजर्ड स्पीशीज़ मतलब इट्स नियर टू एक्सटिंक्शन है। इसके बाद में जो स्टेज होगी वो होगी एक्सटिंक्शन, यानी कि विलुप्त हो जाएगा। तो अभी इसको क्रिटिक क्रिटिकली इंडेंजर्ड रखा है और ये राजस्थान का स्टेट बर्ड भी है। तो चलो हम ये क्वेश्चंस जो है क्वेश्चन को Great Indian Bustard के रिस्पेक्ट में करते हैं। हाँ, तो क्वेश्चन का आंसर है birds help in pollination and keystone species of ecosystem. Keystone species क्या होती हैं? वो स्पीसीज जैसे बर्ड्स जो होती हैं वो मतलब जो अपना इकोसिस्टम होता है, अपना जो इन्वायरमेंट होता है, उसमें एक मेजर रोल प्ले करती है, एक एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती है। वो क्या है, जैसे पोलिनेशन है, इवन ये क्या है, दूसरे जानवरों का शिकार भी करते हैं, जैसे कीड़े मकोड़ों को खाने का भी, डीकम्पोजर भी होते हैं। जैसे आप देखेंगे birds tell about the eco health of ecosystem, जैसे वल्चर और काइट के बारे में आपने सुना होगा। ये दोनों के दोनों अभी जो है अभी एक्सटिंक्शन के कगार पे हैं और दोनों इंपॉर्टेंट है। किसके लिए? डीकम्पोजिशन। किसका डी डीकम्पोजिशन करेंगे? डेड एनिमल्स। आपने देखा होगा पहले जब छोटे थे आप तो देखते होंगे वल्चर और काइट्स जो है ऊपर घूमते रहते थे, देखते रहते थे कि कहाँ पर कोई जानवर मरा हुआ है, तो उसको ये क्या करते, खाते थे, उसको डिकम्पोज करते थे। But due to unsustainable use of fertiliser और ड्रग, जो एक डाइक्लो सोडियम डाइक्लोफिनाक ड्रग होता है, तो उसको पहले जो अपनी गाय भैंस होती है उस उसके लिए यूज़ करते थे, लेकिन उसको सरकार ने नाइन्टीज़ में बैन कर दिया था। उसके बावजूद भी इंडिया में यूज़ होता रहा। और ये जो डाइक्लोफिनाक जिस जानवर के बॉडी में जाता था, वो जानवर जब मरता था तो वो फिर जब उसको काइट और वल्चर खाते थे तो वो क्या है फिर वो दोनों वो मर जाते थे, काइट और वल्चर। तो इस वजह से भारत में काइट और वल्चर्स जो हैं वो मतलब ऑलमोस्ट वो हो गए हैं, डेड हो गए हैं, यहाँ से विलुप्त हो गए हैं एक तरह से। तो अब Great Indian Bustard की बात करते हैं हम। Great Indian Bustard is the heaviest bird on the planet, mainly found in Rajasthan and Gujarat area. There are only 150 Great Indian Bustard left in India. It's very less number, only 150, 150 बचे हैं हमारे पास। तो Great Indian Bustard is the state bird of Rajasthan also, weighing around 15 to 18 KG. Means इस बर्ड का जो वेट है वो 15 टू 18 केजी के लगभग होता है। सो मेजर प्रॉब्लम्स क्या हैं? Great Indian Bustard के जो नंबर्स हैं जो है डे बाय डे घट रहे हैं ड्यू टू अननेचुरल इनकी डेथ हो रही है मतलब टाइमली डेथ नहीं हो रही अननेचुरल डेथ हो रही है। सेकेंड प्रॉब्लम है high tension wires are responsible for their death mainly because of the low manoeuvrability low manoeuvrability होती है कि ये मैन्यूवर करने में इनको दिक्कत आती है मतलब ये जब एक एक लेवल पे फ्लाइंग कर रहे होते हैं तो उनको क्या है फिर जो अपना रूट डाइवर्ट करने में मतलब बहुत ही परेशानी होती है क्योंकि इनका वेट ज़्यादा है फिफ्टीन टू एटीन के जी इनका वेट होता है। सो ये इस इस वजह से क्या होता है, इनको जब दिखाई नहीं देता है और ये सीधे जो है हाई टेंशन वायर में जाके टकरा जाते हैं और फिर इन, इनकी डेथ हो जाती है। तो जो राजस्थान एरिया है, गुजरात एरिया, यहाँ पर सोलर एनर्जी का बहुत ज़्यादा वो है प्लांट्स हैं तो सोलर एनर्जी के plants even high tension wires हैं, वो दोनों के दोनों रिस्पॉन्सिबल हैं इसके डेथ के लिए। और अब अब साथ के साथ पाकिस्तान में हम इसकी बात करें तो पाकिस्तान में इसको लोग मीट के लिए भी यूज़ करते हैं, इसका शिकार करते हैं मीट के लिए, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया 15 टू 18 केजी इसका वेट होता है। जैसे कि आप राजस्थान में सुनेंगे एक तित्तर का नाम सुना होगा आपने, तित्तर भी एक बर्ड होता है तो उसका भी काफ़ी अच्छा वेट होता है, लगभग चार से पाँच किलो के लगभग वेट रहता है। तो उसको भी जो है लोग इसके लिए मीट के लिए उसका भी जो है शिकार करते हैं, उसको भी हंटिंग करते हैं। सो लाइक that और अपना जो Great Indian Bustard है इसका भी लोग ऐसे ही शिकार करते हैं। अब सोल्यूशन क्या है? कमेटी ने बताया है कि इन हाई टेंशन वायर्स को अंडरग्राउंडिंग किया जाए, साथ में साथ जितने भी ग्रास लैंड है, एक्चुअल में ये क्या है, जो Great Indian Bustard है आपको ग्रास लैंड में मिलेंगे। जैसे गुजरात में जो ग्रास लैंड है, बन्नी ग्रास लैंड है, कच्छ ग्रास लैंड है, राजस्थान में जो इंडियन डेजर्ट नेशनल पार्क है, इसमें आपको लूनी रिवर का जो बेसिन है उसमें आपको मिलेंगे Great Indian Bustard. सो जो ग्रास लैंड होता है, मतलब जो घास के मैदान होते हैं जनरली, उनमें ये इनको, ये इनका नेचुरल हैबिटेट, मतलब ये इनका नेचुरल आवास है, यहाँ पर ये लोग, यहाँ पर ये पक्षी पाए जाते हैं। सो हमें क्या करना पड़ेगा, इनकी ग्रास लैंड का जो है उनको इंक्रीज करना पड़ेगा, जो उनका नेचुरल हैबिटेट है, और साथ में इनकी ब्रीडिंग भी करवानी पड़ेगी। मतलब आप इन सिटू कन्वर्सेशन कन्वर्जन कंजर्वेशन करके इनको इन सिटू ब्रीडिंग भी करवानी पड़ेगी आपको, वो भी एक मतलब सॉल्यूशन आपका। और सोलर पावर प्लांट है और हाई टेंशन वायर्स हैं जो इनके नेशनल, जो डेजर्ट नेशनल पार्क है, इससे इनको आउट करना पड़ेगा, इनको उससे थोड़ा बाहर रखेंगे हम तो इनके लिए अच्छा रहेगा। कुछ प्रोग्राम है जो भारतीय सरकार चला रही है, प्रोग्राम में है कंजर्वेशन, जैसे स्पेसीज रिकवरी प्लान है और great Indian recovery plan by Indian Rajasthan government also. So these are the plans for conservation of this this animal, this bird, sorry.
सो इसके साथ साथ में इसको वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के तहत शेड्यूल वन में रखा गया है, हाई प्रोटेक्शन प्रोवाइड किया है। साइट्स में इसको रेड लिस्ट में रखा गया है। साथ में साथ आई जो है International Union for Conservation of Nature, उसमें इस, उस लिस्ट में इसको जो है शेड्यूल वन में रखा है, अपेंडिक्स वन में रखा गया है। और साइट्स का जैसे मैंने बताया तो उस, उसमें इसको जो है अपेंडिक्स वन में और आई को इसको रेड लिस्ट में रखा है और इसको क्रिटिकली इंडेंजर्ड कैटेगरी में रखा गया है और इंडियन जो वाइल्ड लाइफ एक्ट है उसमें इसको शेड्यूल वन में रखा गया है, मतलब हाई प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराया गया है। लेकिन हाई प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराने से इस, इसकी बात बनेगी नहीं, हमें जो ये सॉल्यूशंस हैं उन पे ध्यान देना पड़ेगा और इस जानवर को, इस पक्षी को जो है जो है इसको एक्सटिंक्शन होने से बचाना पड़ेगा। Thank you very much.